हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम मनोविज्ञान पर डिस्कस करने जा रहे हैं। मनोविज्ञान बीएड के पाठ्यक्रम कोड नंबर 102 शिक्षार्थी का विकास एवं शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, यानी development of learner and teaching learning process की यूनिट फर्स्ट का पाठ है। साथ ही दोस्तों, मनोविज्ञान पर कई सारे प्रश्न या परिभाषाएँ यूपीटेट और सीटेट जैसी परीक्षाओं में भी पूछ लिए जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ मनोविज्ञान का अर्थ यानी मीनिंग ऑफ साइकोलॉजी। तो दोस्तों, पहला वाक्य यहाँ लिखा, लिखा है कि मनोविज्ञान का विकास दर्शन शास्त्र से हुआ है। अर्थात हम कह सकते हैं कि दर्शन शास्त्र मनोविज्ञान की जननी है, यानी इसका बर्थ जो हुआ है वो दर्शन शास्त्र से हुआ है मनोविज्ञान का। इसका क्षेत्र बदलता रहता है। प्रारंभ में इसे आत्मा का विज्ञान कहा जाता था, बाद में इसे मस्तिष्क का विज्ञान कहा गया है। वुंट एवं जेम्स जैसे मनोवैज्ञानिकों ने इसे मनोविज्ञान का, मनोविज्ञान एक चेतना का विज्ञान के रूप में परिभाषित किया है। आजकल मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना जाता है। तो दोस्तों, आपने देखा मनोविज्ञान को कितने तरीके से हम समझ सकते हैं। तो देखो, मनोविज्ञान इंग्लिश वर्ड साइकोलॉजी का हिंदी रूपांतरण है। तो साइकोलॉजी जो वर्ड है वो ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया है और साइकोलॉजी को हम दो शब्दों से मिला मानते हैं, यानी साइकोलॉजी साइको प्लस लोगो से मिला हुआ एक वर्ड है। दो वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है जिसमें साइको एंड लोगोस, ये दोनों ही वर्ड्स अलग-अलग मतलब रखते हैं, अर्थ रखते हैं। तो दोस्तों, साइको का मतलब होता है आत्मा, इसका अर्थ होता है आत्मा साइको का। और दूसरा वर्ड है लोगोस, जिसका अर्थ होता है विज्ञान। अर्थात हम कह सकते हैं कि मनोविज्ञान आत्मा प्लस विज्ञान का समावेश है। ठीक है, अर्थात मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है इस वर्ड के अनुसार, जैसा कि इस फॉर्मूले में बताया गया है। तो दोस्तों, हम कह सकते हैं कि अर्थात मनोविज्ञान एक आत्मा के विज्ञान के रूप में उभर कर आया है। अतः मनोविज्ञान का कोई एक अर्थ नहीं है, ये कई सारे अर्थों में समझा जा सकता है। तो यहाँ कुछ परिभाषाएँ लिखी हैं, उनके अनुसार हम मनोविज्ञान को समझने की कोशिश करेंगे। तो मैकडूगल के अनुसार दोस्तों, इन्होंने जो परिभाषा दी है वो परिभाषा ये है कि मनोविज्ञान आचरण एवं व्यवहार का एक सकारात्मक विज्ञान है। मनोविज्ञान आचरण एवं व्यवहार का एक सकारात्मक विज्ञान है। यानी इसे इंग्लिश में अगर हम समझें तो ये ऐसा होगा कि psychology is a positive science of conduct and behaviour, यानी हम व्यवहार, व्यवहार का हमारे जो बिहेव होता है उसका पॉजिटिव पार्ट होता है। Psychology is the positive science of a conduct of conduct and behaviour, यानी हम हमारे व्यवहार में जो भी धनात्मक चीज़ें पाई जाती हैं वो मनोविज्ञान के अंदर आती हैं। तो दोस्तों ये हुआ मैकडूगल के अनुसार मनोविज्ञान का अर्थ। अब दूसरी परिभाषा हम यहाँ पढ़ेंगे और उसके अनुसार मनोविज्ञान को समझने की कोशिश करेंगे। दूसरा वैज्ञानिक था, मनोवैज्ञानिक थे, ये हैं बोरिंग। तो बोरिंग के अनुसार इन्होंने अपनी परिभाषा में हमें बताया कि मनोविज्ञान को कैसे हम समझ सकते हैं। इन्होंने कहा है कि मनोविज्ञान मानव प्रकृति का अध्ययन है, अर्थात हम अगर मानव की प्रकृति का अध्ययन करें तो वह मानव विज्ञान के, मनोविज्ञान के अंतर्गत आता है। यानी अगर हम इंग्लिश में बात करें, psychology is the study of human nature, ठीक है। तो अगर हम ह्यूमन नेचर की स्टडी करें तो वही साइकोलॉजी कहलाएगी। ये हम इंग्लिश में समझ सकते हैं इस तरह से। तो दोस्तों अब हम नई परिभाषा के अनुसार पढ़ते हैं, पढ़ते हैं उसको समझेंगे मनोविज्ञान क्या है, क्या मनोविज्ञान का अर्थ क्या होता है। तो कोलिस्निक के अनुसार मनोविज्ञान मानव व्यवहार का विज्ञान है, यानी मानव जो भी व्यवहार करता है वह विज्ञान ही मनोविज्ञान है। ठीक है दोस्तों, एंड इसको अगर इंग्लिश में हम पढ़ें तो psychology is the science of human behaviour. ठीक है, तो ह्यूमन बिहेवियर ही हमारी साइकोलॉजी कहलाएगा। तो दोस्तों हमने यहाँ मनोविज्ञान की कई सारी परिभाषा के अनुसार मनोविज्ञान के समझने की कोशिश की है। दोस्तों ये हमारी पहली वीडियो है जो मनोविज्ञान पर बनाई गई है। अगर आप अपना सपोर्ट दिखाएंगे तो मैं इस विषय पर और भी वीडियो बनाऊंगा। और सपोर्ट आपको कैसे करना है, बस like और Subscribe करना है। Thanks for watching.